जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 11 फरवरी 2021 गुरुवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व चंद्रबल के प्रभाव से आज 12 में से 7 राशियां भाग्यशाली रहेंगी। वहीं अन्य राशि वालों को आज थोड़ा सा संभल करके कार्य व्यवहार करना होगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल Astroguru jii में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज पौष मास कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है, गुरुवार का दिन है और आज दिन की शुरुआत श्रवण नक्षत्र से होगी और मकर राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज राहु काल रहेगा दिन के एक बज के अट्ठावन मिनट से आरंभ होकर के तो तीन बज के इक्कीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो राहु काल के दौरान कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ आप नहीं करें और इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से बचें। और आज दिशा शूल रहेगा दक्षिण दिशा में, तो आज के दिन आप दक्षिण दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। दक्षिण दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के तेरह मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के सत्तावन मिनट तक सर्वश्रेष्ठ समय रहेगा। तो इस समय अवधि में किसी भी शुभ मांगलिक व नए कार्य की शुरुआत आप कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन अपनी राशि के अनुसार आपको क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कार्य क्षेत्र में आप कुछ अलग और प्रभावशाली कदम उठा सकते हैं। कुछ लोग आज अपने कामकाज में बदलाव ला करके अपने दिन को और भी खास बना सकते हैं, लेकिन इससे आपके कुछ सहकर्मियों और साथियों के मन में टीस हो सकती है। आपको दूसरों की मदद करने से आज सुकून मिलेगा, इसलिए आज का दिन परोपकार में व्यतीत करें। जीवन साथी की सेहत को लेकर मेष राशि के कई जातक आज चिंतित रह सकते हैं। बेहतर होगा कि समय रहते आज अपने जीवन साथी का ध्यान रखें, उनके स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए, ओम श्री विष्णवे नमः। तो ऐसा करने से भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि शुक्र की इस राशि के लिए आज का दिन शुभ फलदायी है।
घर के सभी लोग आपसे संतुष्ट रहेंगे और आपकी सहायता भी करेंगे। दोपहर तक आपको कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। आज आपको खुशी मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में आपका दिन बेहतर व्यतीत होगा। शाम के वक्त किसी पसंदीदा व्यक्ति के घर जाने से मन संतुष्ट रहेगा। खर्च भी आज आपका अधिक हो सकता है। रात्रि में किसी शुभ मांगलिक कार्य में सम्मिलित होने का अवसर आपको मिलेगा, जिससे कि आपकी मान प्रतिष्ठा में वृद्धि के योग है। तो आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक एक है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम श्री लक्ष्मी नारायणाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज का दिन आपके लिए कई मायनों में खास रहने वाला है। पिता के आशीर्वाद तथा उच्च अधिकारियों की कृपा से किसी बहुमूल्य वस्तु अथवा संपत्ति की प्राप्ति के योग हैं। आज के दिन व्यस्तता अधिक रहेगी। व्यर्थ व्यय से आपको बचना चाहिए। खर्च पर नियंत्रण रखना चाहिए। आज यात्रा के दौरान और वाहन चलाते समय विशेष सतर्कता आपको रखना चाहिए। प्रिय व्यक्ति और किसी सम्मानित व्यक्ति के दर्शन एवं सहयोग से आपका मनोबल बढ़ेगा। पारिवारिक जीवन आज बेहतर आज रहेगा। घर में भी आपका तालमेल बना रहेगा। सभी का सहयोग प्राप्त कर पाएंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम बृहस्पति नमः। तो इससे भगवान बृहस्पति देवता की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज राशि स्वामी चंद्रमा की शुभ कृपा प्राप्त होने से कहीं से अटका हुआ धन प्राप्त होने के योग हैं। कारोबार में वृद्धि एवं लाभ के मामले में दिन बेहतर होगा। अपने प्रयास से आप भाग्य का पूरा साथ प्राप्त कर पाएंगे। व्यावसायिक योजनाओं को गति मिलेगी और कोई नई डील फाइनल हो सकती है। राज्य मान प्रतिष्ठा में वृद्धि के योग हैं। शीघ्रता और भावुकता के लिए लिए गए निर्णय आगे चल करके पश्चाताप का कारण बन सकते हैं, इसलिए जल्दबाजी में कोई निर्णय लेने से बचें। सायंकाल से देर रात्रि तक देव दर्शन का लाभ आप ले सकते हैं। तो आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज का दिन आपकी राशि वालों के लिए खास रहेगा। राजनीतिक क्षेत्र में आशातीत सफलता प्राप्त करेंगे और संतान के प्रति दायित्वों की पूर्ति कर पाएंगे और प्रतिस्पर्धा के क्षेत्र में आज आपको सफलता प्राप्त होगी और कोई रुका हुआ कार्य आगे आपका बढ़ता दिखेगा।
पाचन क्रिया मंद पड़ने से पेट संबंधी समस्याएं हो सकती है, इसलिए खान पान पर ध्यान अवश्य दें। नेक नेत्र विकार आदि की आशंका रहेगी, स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। और शाम से लेकर रात्रि अंत तक आपका समय प्रियजनों के साथ हास्य परिहास में व्यतीत होगा। तो आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम नमो नारायणाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए विशेष रहने वाला है। कार्यक्षेत्र में आप विशेष प्रकार से लाभ की उम्मीद कर सकते हैं। निकट सगे संबंधियों से सुख प्राप्त होगा, सहयोग मिलेगा। परिवार में मांगलिक कार्यों के होने से खुशी प्राप्त होगी और रचनात्मक कार्यों में आज आपका मन लगेगा। इसका असर आपके कार्य पर पड़ेगा। आपको सलाह है कि विपरीत परिस्थितियां उत्पन्न होने पर अपने क्रोध पर आज विशेष नियंत्रण रखें। सूर्यास्त के समय अचानक लाभ के प्रबल योग बनेंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम श्री विष्णवे नमः। तो ऐसा करने से भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज इस इस राशि के छात्रों के लिए बहुत खास दिन रहने वाला है। शिक्षा व प्रतियोगिता के क्षेत्र में विशेष उपलब्धि प्राप्त कर पाएंगे। आय के नए नए स्रोत बनेंगे और अपनी वाकपटुता आपको विशेष सम्मान दिलवाएगी। भागदौड़ विशेष रहने के कारण मौसम का विपरीत प्रभाव आपके ऊपर पड़ सकता है, इसलिए आज आपको थोड़ा स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहने की आवश्यकता है। जीवन साथी का सहयोग व सानिध्य पर्याप्त मात्रा में मिलेगा। आज आपके लिए यात्रा और देशाटन की स्थिति सुखद व फायदेमंद साबित होगी। तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम नमो नारायणाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान श्री विष्णु जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज का दिन आपके लिए आर्थिक दृष्टि से बेहद खास रहने वाला है। धन, सम्मान, यश, कीर्ति की प्राप्ति करेंगे। रोका हुआ कार्य आपका सिद्ध होगा और प्रियजनों से भेंट होने से मन में प्रसन्नता बनी रहेगी। वाणी पर संयम नहीं रखने से विपरीत परिस्थितियों का सामना भी आपको करना पड़ सकता है, इसलिए आज थोड़ा सतर्क रह करके कार्य व्यवहार भी करें।
सायंकाल का समय प्रियजनों से भेंट और रात्रि में सैर सपाटे मौज मस्ती का अवसर आपको मिलेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ उनासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक एक है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम क्लीम कृष्णाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान श्री कृष्ण की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज के दिन आपका आपके लिए कई मायनों में खास रहने वाला है। कार्य क्षेत्र में आपको लाभ के प्रबल योग हैं तो दूसरी ओर ग्रह उपयोगी वस्तुओं पर धन खर्च आपका हो सकता है। सांसारिक सुख के साधनों में वृद्धि के योग हैं और अधीनस्थ कर्मचारी या किसी संबंधी के कारण तनाव आपका बढ़ सकता है। रुपए पैसे के लेन देन में सावधानी आपको बरतना चाहिए, धन कहीं आपका अटक सकता है। आपके विरुद्ध षड्यंत्र विफल हो जाएंगे और किसी वजह से लोग आपके खिलाफ बातें भी कर सकते हैं, इसलिए आज आपको थोड़ा सतर्क रह करके कार्य व्यवहार करने की आवश्यकता रहेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम नमो नारायणाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान श्री विष्णु जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज मकर राशि वालों के लिए सफलता प्राप्त करने का दिन है। अनुकूल लाभ होने से हर्ष आपको होगा। आर्थिक स्थिति पहले की अपेक्षा काफी मजबूत होगी। व्यवसाय में कुछ परिवर्तन कर, करने के बारे में योजना आप बना सकते हैं और विद्यार्थी वर्ग प्रतियोगी परीक्षा में सफलता और पारिवारिक उत्तरदायित्व की पूर्ति होने से संतुष्टि का भाव आपके अंदर रहेगा। सायंकाल में धार्मिक स्थानों की यात्रा का विचार आप कर सकते हैं। आज वाहन का प्रयोग सावधानी से करें। अकस्मात वाहन में कोई खराबी होने से खर्च आपका बढ़ सकता है। तो आज आपको भाग्य का साथ सत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक एक है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम श्री लक्ष्मी नारायणाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज का दिन आपको थोड़ी सी कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। पत्नी को अकस्मात शारीरिक कष्ट हो सकता है और भागदौड़ व खर्च की स्थिति निर्मित हो सकती है, इसलिए आज आपको थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। किसी संपत्ति के क्रय विक्रय के समय उसके वैधानिक पहलुओं पर गंभीरता से विचार अवश्य करें।
आज सायंकाल के समय पत्नी के स्वास्थ्य में सुधार होने से मन में खुशी भी रहेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ पैंसठ प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज के दिन आपका वैवाहिक जीवन आनंदमय व्यतीत होगा। आज पास व दूर की सकारणी यात्रा आपके द्वारा हो सकती है। बिजनेस में बढ़ती प्रोग्रेस से आपको खुशी मिलेगी। विद्यार्थी वर्ग को आज के दिन सफलता मिलने से हर्ष होगा। सायंकाल के समय घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिल सकती है। माता पिता की सलाह व आशीर्वाद आपके लिए बहु उपयोगी साबित होगी और दिन आपको लाभ देने वाला रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ सतहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम अच्युताय नमः। तो ऐसा करने से भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।